पुलवामा अटैक के बाद में आप मोधी ने इंडिया की तरफ से एक धमा के दार एयर स्ट्राइक करवाई जिया दोस्तों आपको बता दे कि पागिस्तान के अंदर 40 किलोमीटर के तायरे के अंदर घुज कर पागिस्तान के जहशे मौहमत के कैम्प्स को उड़ा दिया गया दोस्तों 300 से जादा इसके अंदर आतनवादी मारे गया है और ये मात्र 21 मिनिट के अपरेशन के अंदर हो गया दोस्तों सिर्फ 20 मिनिट के अंदर ही इतना बड़ा स्टैप ले लिया गया दोस्तों को बता दे कि पारा मिराज प्लेन जाकर ये कार नामा करकर आये हैं दोस् उन्हों ने भी अपने ओफिशल ट्विटर हैंडल अकाउंट से यह रियक्शन शेयर किया है दोस्तों यह काफी जादा बोल्ड स्टेटमेंट है जिनों अक्षक कुमार के द्वारा थी गही है दोस्तों उन्होंने साफ लिखा है कि अंदर घुस के मारो दोस्तों अब आप लोग सभी इसे समझ सकते हैं कि सभी के अंदर कितना जादा घुसा इस अटैक के बाद से भरा हुआ था चुकि इस बार मोधी ने अच्छा एक्शन लेते हुए सभी को काफी अच्छा तौफ़ा दे दिया है दोस्तों इंडिया के अंदर अभी सभी काफी जादा प्राउट कर रहे हैं इंडियन एयर फोर्स और मोधी के उपर तो वहीं पर अब पाकिस्तान भी जवाबी हमले की तयारियों में लगा हुआ होगा लेकिन आपको बता दें कि आप इंडिया भी चुप नहीं रहने वारा है वो भी काफी अच्छे से तयार है इसको मूँ तोड़ जवाब देने के लिए तो दोस्तों ये था अक्शे कुमार का रियाक्शन पाकिस्तान पे हुए एर स्ट्राइक्स के दावरान दोस्तों आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शे में ज़रूर बताईए और सबस्क्राइब पीजिए बॉलिवूड जंक्शन को ताकि आपको मेरे बॉलिवूड किया खबर सबसे पहले